हेई गाईज मैं हूँ विकास और इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने एसूस जैन फोन मैक्स प्रो एम वन में ओफिशल पाई अपडेट कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं जी हाँ एसूस ने अपने मैक्स प्रो एम वन के लिए फाइनली बीटा रूम में पाई को लांच कर दिया है तो यहाँ पर आप उसको कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं अपको दिखा देने वाला हूँ तो देखिए यहाँ पर मैं फिलहाल इसको यूज कर रहा हूँ और आपको मैं दिखा देता हूँ फोन एसुज एंफोन मैक्स प्रो एम वन है और साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं एंड्रोइड वर्जिन तो यह देखिए एंड्रोइड पाई मैं अभी यहाँ पर यूज कर रहा हूँ तो चली जाता समय नहीं लेते हैं बताता हूँ आपको कैसे इसको इंस्टॉल कर बना है तो सबसे पहले आपको रेजिस्टर करना होंगा एसुस के बीटा प्रोग्राम में तब ही आपको यह अपडेट जो है मिल पागा तो एक बार अपको रेजिस्टर कर लेंगे बीडिबियो के दिस्क्रिफिप्शन में लिक्रिफल आप Cincinnati दिया कर सकते हैं जो भी प्रोग्राम उसर प्रोग्राम और यहां पर दिये गए है नीचे की तरफ छे लिंक्स जहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं एसूस के इस Zenfone Max Pro M1 के लिए जो पाई अपडेट आया है बीटा में उस फाइल को आप यहां से www करके यहां पर जो फाइल आ रही है यह वो अपडेट फाइल है इसको आपको नॉर्मल अगर आपने कहीं और डाउनलोड किया था आपको उसको मूव करके ले आना है अपने फोन के इंटरनल स्टोरेज में आपको और बता देना चाहता हूँ यहां पर आपको उस फाइल के साथ में कोई छेड़ खानी नहीं करनी है आपको ना तो उस फाइल का नाम चेंज करना है और ना ही उसकी कोई भी लोकेशन वगारा चेंज करनी है और साथ ही जो एसूस का लेटेस्ट अप्ग्रेड है जो एसूस ने अपना 27APPर्वडी को अपडेट दिया था वो अपडेट आपको फॉन के अंदर इंस्टॉल करना है तब आप इस update को अपने phone में install करने के लिए eligible होंगे तो इस तरह से आप अपने Asus Zenfone Max Pro M1 में Pi का जो beta update आया है उसको install कर सकते हैं और यहाँ पर मैं कुछ changes भी आपको दिखाना चाहूंगा जो कि मुझे इस update को install करने के बाद में मिले हैं सबसे पहले अगर बात करें home screen की तो कोई खास changes नहीं है launcher वैसे का वैसा ही है अब बात करते हैं quick toggles की तो quick toggles की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर अपकी बारे में इनको round कर दिये गया है और colors में भी changes कर दिये गया है और चेंज किया गया है इसके बाद में चलते हैं device के settings में और settings में जाने के बाद आप दिख सकते हैं आपर settings के जो icons है वो पहले आपको colors में नहीं मिलते थे अभी यहाँ पर इन icons को भी colorful कर दिये गया है और साथ ही यहाँ पर मैं आपको display settings में दिखाना चाहूंगा theme में अगर आप जाते हैं तो theme में पहले आप choose नहीं कर सकते थे आपका जो wallpaper base होता था सिर्क वही काम करता था light और dark के लिए अभी आप यहाँ पर manually भी कर सकते हैं और अगर चाहें तो उसको wallpaper base भी automatic रख सकते हैं और एक चीज और मैं आपको बतना चाहूंगा gestures के अगर बात करें जैसा कि हमें M2 में नहीं मिलाता तो M1 में इस बार Asus ने gestures को भी यहाँ पर दे दिया है तो यहाँ पर आप पिलका यूज करके यहाँ पर इन सब चीजों को access कर सकते हैं लेकिन कुछ bugs भी हैं अगर आपको वीडियो इन बग्स के बारे में जानना है तो मैं अलग से एक dedicated वीडियो इसके उपर बना दूँगा जिसमें मैं इस कर दो यहाँ पर आपको कर दो, प्रके पर आपको कर दो, अजातारे में आपको कदो कर दो